तो last class में हमने function के बारे में पढ़ा ठीक है तो हमने यह देखा कि कोई भी function जो है उसको हम क्या लिख सकते हैं जैसे y is a function of x यह notation होती है लिखने की कि अगर y x का function है तो हम उसको इस तरह से लिख सकते हैं कोई भी function अगर अपने को given है जैसे f x is equal to x cube plus 4 x plus 6 कुछ भी दिया है तो अगर हमें function किसी point पे find करना है किसी particular value के लिए जैसे हमें f of 1 find करना है तो हम x की जगा क्या रखेंगे 1 substitute कर देंगे और इसको solve कर लेंगे तो यह आगे हमारे पास f of 1 ठीक है तो यह function में हमने basic चीज़े देखी फिर हमने देखा कि slope क्या होता है line का तो slope हमने देखा कि अगर कोई भी line है वो positive direction of x-axis से anti-clockwise direction में जो angle बनाती है इस angle का 10 जो है वो क्या कहलाता है slope तो slope हो जाएगा 10 ठीटा अगर line ऐसे है तो यह हो गया अगर ऐसे है तो भी यह जो positive direction of x-axis से जो angle measure करेंगे इस angle का जो 10 होगा इसको हमने अगर ठीटा 1 बोलने है तो इस line का slope हो जाएगा 10 ठीटा 1 ठीक है और फिर हमने यह भी देखा कि अगर acute angle होता है तो 10 ठीटा positive आता है obtuse angle होता है तो 10 ठीटा negative आता है और अगर हमें 90 से बड़े angle के लिए 10 निकालना है तो हम यह use कर सकते है 10 180 minus ठीटा is minus 10 ठीटा ठीक है तो यह हमने last class में पढ़ा था brief में हम उसको इस तरह से देख सकते है अब आगर लिखाओ हम ऐखाओ लिए ग्न सकते है और सकत देख सके भी आगम आग 29 Board image आग 25 Board image चैझाए कर घटा hel suit कर आग 25 Board image पर हम एए भी तन sharp की equation इस तरह से लिखी जाती है, equation of straight line is y is equal to mx plus c, straight line की equation हम इस तरह से लिखते हैं, y is equal to mx plus c, where m is slope of line and c is y-intercept. तो slope हमने already discuss किया हुआ है, y-intercept का मतलब होता है कि line y-axis को कहां पर cut करेगी, जिसे माल लो, ऐसे हमने एक line draw करी, अब slope का मतलब क्या होता है, positive direction of x-axis से हम इसका anti-clockwise direction में angle measure करें, तो इस angle का 10 जो है, वो तो क्या हो जाएगा, slope, तो m slope है, तो slope किसके बराबर हो गया, 10 theta, और y-intercept का मतलब होता है, ये line y-axis को कहां पर cut करेगी, ये वाला point क्या कहलाता है, y-intercept, तो अगर उपर cut करेगी, तो c कैसा आएगा, positive, और अगर नीचे cut करेगी, तो c कैसा आएगा, negative, ठीक है, तो ये state line, तो y और x तो variable हो गया है, तो y x पे depend कर रहा है, इस relation के तुरू, ये relation state line की equation होती है, y is equal to mx plus c, इसको linear equation भी बोलते हैं, तो हमने 10th class में पढ़ा होगा, दो तरह की equation पढ़ी होंगी, एक linear equation, एक quadratic equation, तो linear equation में x की power 1 होती है, quadratic में maximum power किती होती है, 2, ठीक है, तो ये एक linear equation है, और इसका जो graph है, वो क्या बनता है, straight line बनता है, आ रहा है समझे है, जैसे हमें एक example लें, एक ऐसी line है, ये angle है 60 degree, और ये point है 0,3, अब अगर हमें इस line की equation लिखनी है, हमें एक line दे रखी है, और अगर हम इसकी equation लिखना चाहते हैं, तो इसमें हमें सबसे बहले क्या find करना है, slope and c, तो slope जो है m, वो किसके बरावर हो जाएगा, 1060 degree, 1060 degree कितना होता है, root 3, और y intercept क्या होगा, 3, जो y axis पे कहां cut कर रही है, तो जो equation of line है, वो किया रहे हैं, y is equal to root 3x plus 3, तो यह इस line की equation होगी, अच्छा है, यह x axis है, यह y axis और यह एक line दे रखिए है, इस line की equation लिखे हो, क्या होगी, तो अब इसमें, जो slope होगा, m, वो हो जाएगा, 1045 degree, which is 1, और यह y axis पे negative side पे cut कर रही है, तो y intercept negative हो जाएगा, that is, minus 2, अब y is equal to m x, तो 1 हो गया, तो x और c की value कितनी है, minus 2, तो यह इस line की equation होगी, ठीक है, अच्छा, ऐसे ही यह एक line दे रखिए है, इसकी equation लिखो, right equation of line, अब इसमें हमको theta given नहीं है, और हमको theta भी नहीं चाहिए है, हमें slope के लिए क्या चाहिए होता है, tan theta, और लेकिन किस theta का tan, यह वाला angle जो है, तो यह theta जो है, इसका अगर हमें 10 पता चल जाए, तो slope पता चल जाएगा, अब यह जो angle theta है, तो यह वाला angle भी theta ही होगा, ठीक है, और यह एक right angle triangle है, तो इसमें यह वाली जो side है, यह side हो गई, 3, और यह वाली side हो गई, यहां रखना है, length 4 ही रहेगी, minus 4 coordinate है, ठीक है, यह length कितनी रहेगी, 4, तो यहां से हम 10 theta निकाल सकते हैं, आसानी से, तो slope क्या होता है, 10 theta, तो that is 4 by 3, तो slope आ गया, और y intercept हमें पता ही है, minus 4 है, तो c is equal to minus 4, तो equation होती है, y is equal to mx plus c, 4 by 3x minus 4, यह equation आएगी, line की, ठीक है, तो ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा theta given हो, या सीधे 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 से given हो, हमें इस तरह से थोड़ा सा दिमाग लगा के 10 theta find करना पड़ सकता है, राइट इक्वेशन आफ लाइन, अधर को इसमें, यह angle दिया है, तो ऐसा नहीं हम इसका 10 निकाल लेंगे slope के लिए, slope के लिए तो हमको इसका 10 देखना है, इस वाल एंगल का, positive direction of x-axis से anti-clockwise, तो यह कितना angle होगा, 150 degree, तो slope हो जाएगा, 10 of 150 degree, तो इसको हम लिख सकते हैं, 10, 180 degree minus 30 degree, और 10, 180 minus theta, minus 10 theta होता है, तो यह रहेगा, minus 10, 30 degree, that is minus 1 by root 3, यह हमने यह भी discuss किया था, last class में, हम सीधे इस angle का 10 तो निकाल दें, लेकिन उसके साथ, negative sign लगा दें, क्योंकि, अगर इस तरफ होता है, तो slope positive आएगा, इस तरफ negative, तो directly हम 10, 30 degree लिखके, उसके साथ negative sign लगा सकते हैं, तो यह slope आ गया, और y intercept कितना है, 5, तो equation होगी, y is equal to minus 1 by root 3x plus 5, यह इस line की equation आ जाएगी, ठीक है, आ रहा है समझ गये, तो ऐसे हम line अगर दी है, तो उसकी क्या लिख सकते हैं, equation लिख सकते हैं, अब कई बार line की equation दी हो सकती है, और उससे हमें line draw करना बोल सकते हैं, लाइन draw करके बताओ, जैसे माल लो, हमको दे दिया, y is equal to 7x plus 4, इसको हमें draw करना है, इसका graph बनाना है, तो अब क्या करेंगे, अच्छाब देखो, इसमें हमको बहुत exact नहीं बनाना होता है, एक approximate graph बनाना है, जो क्या हो करेंगे, एक तरीका तो यह है, जो हम पहले भी करते थे, x की अलग-अलग value के लिए क्या करें, y निकाल लें, कुछ points plot कर लें, वैसे निकरने की ज़रुत नहीं है, अब हमने जो सीखा है, तो इस line के हिसाब से, हमें क्या बता चल रहा है, इसका slope कितना है, 7, positive slope है, तो positive मतलब line किस तरफ जुकी होई होगी, इस तरफ जुकी होई होगी, negative होता तो इधर जुकी होगी, और y intercept कैसा है, positive, यानि यहां से cross करेगी line, 0,4 से, और इस तरफ जुकी होगी, तो roughly, जो line है वो कुछ, इस तरह से बनेगे, बतार जिसे अपने से ये equation दे दी और 4 options दे दी है, कि select करो कौन सा है, तो अपने को roughly देखना आना चाहिए, बिलकुल exact बनाने की ज़रुवत नहीं है, exact बनाना हो तो फिर ठीक हम कुछ points निकाल के बना सकते हैं, अगर एक rough sketch बनाना है, तो main चीज क्या है, कि y intercept कैसा है, और slope कैसा है, तो उन दोनों से हम बता सकते हैं, कि line इस तरह से होगी, अच्छा ऐसे ही y is equal to the y minus 2x minus 3, इसको draw करो, तो अब इसमें slope नेगेटिव है, और y intercept भी नेगेटिव है, तो y axis को negative point पे cut करीं, कौन से point पे, minus 3 वाले point पे, और slope भी negative है, यानि इस तरह जुगी होगी, तो यह इस तरह से line बन जाएगी, बागी slope का मतलब यह है कि, अगर हम इस angle को थीटा बोलेंगे, तो 10 थीटा किसके बराबर होगा, minus 2 के बराबर होगा, अचा, जरूरी नहीं है कि हमेशा ऐसे ही दिया हो, ऐसे भी दे सकते हैं equation, 4y प्लस 3x माइनस 6 is equal to 0, इस line को draw करो, draw this line, तो अब इसको हम क्या कर सकते हैं, इस form में लिख सकते हैं, उसको right-hand side ले जाके terms को, draw करो इस line को, देख अब इसमें भी हमको पहले इसको, y is equal to mx प्लस c जैसे लिखना पड़ेगा, तो यह आ जाएगा 4y is equal to minus 3x प्लस 6, अब 4 से divide भी करना पड़ेगा, अभी equation ऐसी नहीं आई, y is equal to minus 3 by 4x प्लस 6 by 4, यह equation आईगे, तो अब यह उस form में आ गई, y is equal to mx प्लस c, तो m कितना है, minus 3 by 4 और c कितना है, 3 by 2, 6 by 4 यह 3 by 2, तो slope negative और y intercept, positive, तो y intercept positive यानि यहां कहीं कट करेगी, और slope negative मतब इस तरफ जुकी हुई होगी, तो ऐसे यह line बन जाएगी, ठीक है, जाएगे, चला ऐसे ही, 6y minus 2x plus 3 is equal to 0, इसको draw करों, तो इसमें यह आ रहाएगा, 6y is equal to 2x minus 3, तो y is equal to 6 से divide करोंगे यह रहाएगा, 1 by 3x minus 1 by 2, तो slope है positive और y intercept कैसा है, negative, यानि कि यहां पे cut करेगी, और slope positive है तो ऐसी line बन जाएगी, minus 1 by 2 पे cut करेगी और slope positive है, तो ऐसे हम किसी भी line को, draw कर सकते हैं, अज़ आप कुछ specific case कई बार ऐसे दे देते हैं कि, इसे y is equal to 6 है, इसको draw कर रहा है, अब इसमें देखेंगे तो y actually क्या है, constant, अगर slope की बात करें तो slope कितना हो जाएगा, 0, slope 0 का मतलब, theta 0, यानि x-axis के, parallel line आ जाएगी, वैसे भी अपने उसको सीथे देखें, y is a constant, y की value हमेशा क्या रहेगी, 6, x कुछ भी कर लो, y 6 रहेगा, तो ये line क्या होगी, जो y is equal to 6 से pass करेगी, और parallel to x-axis होगी, ठीक है, तो ऐसे अगर कभी दे दिया, कि ऐसी lines draw करनी है अपने अगो, तो इसका मतलब है, y constant है, अब x पर depend ही नहीं कर रहा है, तो x की सभी values के लिए y की value क्या रहेगी, 6, तो ऐसी line हम इस तरह से draw करेंगे, ऐसी अगर y is equal to minus 3 draw करना है तो फिर, तो ये y x इसको minus 3 पर cut करेगी, ठीक है, तो ऐसे ही अगर, x is equal to 5 draw करना है, फिर क्या होगा, तो x is equal to 5 कहां तब वो y के parallel आ जाएगी, तो y की कि सी भी value के लिए x क्या रहेगा, constant, and that constant is equal to 5, तो ये यहां से pass करेगी, ठीक है, और ऐसी अगर x negative होगा, तो फिर, negative side पर cut करेगी, जैसे, यह इदर बना लेते हैं, x is equal to, अगर minus 2 है, तो ये इस तरफ minus 2 पर cut करेगी, तो इस तरह से हम different lines को draw कर सकते हैं, line draw की हुई है, तो उसकी equation लिख सकते हैं, अगर अगला एक क्वेशन लिख सकते हैं, find the point, find the point at which, find the points at which the line 2y plus 7x minus 6 is equal to 0 cuts the x-axis and y-axis find the points at which the line 2y plus 7x minus 6 is equal to 0 cuts the x-axis and y-axis तो क्या किसे करेंगे इसमें अब x-axis को cut करने का क्या मतलब होगा? हाँ, तो यह ध्यान रखना है, x-axis को कोई line तब cut करेगी, जब उसका y क्या हो जाएगा? 0 और y-axis को cut करने का मतलब x-0 तो उसमें y को 0 रखोगे, तो x-axis पे कहां cut करेगा, वो point आजाएगा, और x को 0 रखोगे तो y-axis वाला point आजाएगा, तो इसमें for x-axis x-axis को cut करने के लिए y क्या हो जाएगा? 0 तो y को 0 रख दिया जाएगा, 7x-6 is equal to 0 so x is equal to 6 by 7 and for y-axis x is equal to 0 हो जाएगा, तो x को 0 रखोगे तो क्या जाएगा? 2y-6 is equal to 0 so y is equal to 3 ठीक है? आरह समझ यह है? तो ऐसे हम यह point निकाल सकते हैं कि line x और y-axis को कहाँ पर cut करेगे और line नहीं, कोई भी curve हो, कोई भी equation हो, x-axis को cut करने का मतलब क्या है? y-0 हो जाएगा, y-axis को cut करने का मतलब क्या है? x-0 हो जाएगा, जैसे, चले एक और ऐसे ही question करो, find the points, find the points at which, find the points at which the curve, at which the curve, y-square plus x-square is equal to 16, y-square plus x-square is equal to 16, cuts the x-axis and y-axis, तो ये curve x-axis को कहां cut करेगा, और y-axis को कहां cut करेगा, तो इसमें भी x-axis के लिए, y को 0 कर देंगे, तो y को 0 करोगे, तो x-square आजाएगा 16, तो x आजाएगा plus minus root 16, that is plus minus 4, ठीक है, तो 2 points आएँगे, plus 4 x minus 4, ऐसे ही y-axis के लिए, x को 0 कर देंगे, तो y-square 16 आजाएगा, तो y आजाएगा plus minus 4, तो y-axis पे भी, 2 points पे cut करेंगे, ठीक है, अचाँ वैसे यह इक्वेशन है, तुम आगे math में बढ़ोगे, अच्छली circle की equation होती है, नहीं, circle की equation होती है, तो यह circle है, तो यहाँ पर भी cut करेगा, यहाँ पर भी cut करेगा, यहाँ पर भी cut करेगा, तो यहाँ पर भी cut करेगा, ठीक है, तो यहाँ इसकी equation है, parabola, देखो, सही बात है, तुम लोगों का doubt भी genuine है, तो देखो, उसमें, सिर्फ x की power 2 होती है, y की power 1 होती है, तो क्या होता है, parabola, यहाँ y की भी power किती है, 2, x की power 2 है, यह किसकी equation होती है, circle की, ठीक है, तो linear equation में, y, x का linear function होता है, linear मतलब x की maximum power क्या होती है, 1, और quadratic equation में, y, x, y का जो expression होता है, उसमें x की maximum power किती होती है, 2, लेकिन y की power क्या रहती है, 1 ही रहती है, यहाँ दोनों की power 2 है, तो इसलिए यह parabola नहीं हो है, यह किसकी equation होती है, circle की equation होती है, ठीक है, तो यह वैसे math में पढ़ोगे, अपने अभी ज़्यादा काम नहीं आएगा, लेकिन वैसे एक graph idea अपने को, ऐसा बहुत अच्छी बात है, ठीक है, तो समझाया, straight line की equation क्या होती है, उसका graph कैसे बना सकते हैं, अगर straight line का graph दिया है, तो उससे कैसे equation लिख सकते हैं, और कोई भी curve, x या y axis को cut कहां करता है, तो x axis को जब cut करेगा तो, y coordinate 0 हो जाएगा, और y axis को cut करेगा तो, x coordinate 0 हो जाएगा, अब दूसरा जो common graph, physics में use होता है, और ज्यादा तर अपन लोग use करते हैं, वो होता है, quadratic expression या quadratic equation का graph, तो graph of quadratic expression, तो quadratic equation या expression होगा, या एक्स्पेशन होगा, तो या एक्स्पेशन होगा, ठीक है, तो 10th class में पढ़ा होगा थोड़ा सा, quadratic equation के बारे में, क्या पढ़ा है, solve कैसे करते हैं, पढ़ा है न, इसके कितने roots होता हैं, तो, अब उसमें condition होती है कुछ, roots, real, and distinct, real and equal, and non-real, या imaginary भी बोलते हैं, तो उसके लिए हम एक term और, use करते हैं क्या, discriminant, यह अगर quadratic equation है, तो इसका discriminant क्या होगा, discriminant क्या होगा, b square minus 4ac, अच्छा, real roots की क्या condition होती है, अच्छलो, पहले, इसके जो दो roots होंगे, उनका बन क्या लिख सकते हैं, roots of equation, so, x is equal to minus b, plus minus under root d, upon 2a, यह इसके दो roots हम लिख सकते हैं, ठीक है, so, discriminant जो होगा, यह, होगा, b square minus 4ac, और roots होंगे, minus b, plus minus under root d, by 2a, अब देखो, जो root के अंदर, अगर positive quantity होगी, तभी वो एक real number आएगा, otherwise, वो real number नहीं होता है, तो वहीं से वो हमारे पास condition आती है, कि अगर d positive है, if d is greater than 0, तो d positive है, तो कैसी value आएगी यहाँ पे, real value आएगी, लेकिन एक plus sign लग रहा है, एक minus, तो दो अलग-अलग values आएँगी x की, तो कितने roots मिलेंगे, दो और real roots मिलेंगे, if d is greater than 0, then, to distinct real roots, अगर d 0 हो गया, तो यह term तो 0 ही हो गई, तो सिर्फ बचा minus b by 2 है, तो भी हम बोलते हैं, दो roots होंगे, लेकिन वो क्या होंगे? Equal, then, to, equal real roots and if d is less than 0, then, अब d less than 0 है, तो यह real quantity ही नहीं आएगी, हम बोल देते हैं, no real roots, ठीक है, तो यह सब तुमने 10th class में भी पढ़ा है, तो इसमें, ठीक है, यह तो एक quadratic expression है, equation का मतलब यह होता है, कि हम इसको किस से equate कर देते हैं? 0 से, जब 0 से equate करेंगे, तो x की यह दो values आती हैं, तो इन values को अगर हम substitute करेंगे, यह term किसके बराबर आजाएगी? 0 के बराबर आएगी, और यह roots के लिए conditions आती हैं, अब यह तो ठीक हमने पढ़ाता है, लेकिन अब इसका graphically या physical significance क्या है? कि physically या graphically हम इसको कैसे interpret कर सकते हैं? अब पहली बात तो जो भी quadratic expression है, उसका जो graph बनता है, वो parabola बनता है, ठीक है? यह जो graph होता है quadratic equation का, वो क्या होता है? parabola. तो parabola क्या होता है? एक curve type का होता है, ठीक है? और basically इस तरीके से curve होता है, वो ऐसे फैलता जाएग, फिससे आगे जाएगा, ठीक है? तो ना तो straight line है, ना circle है, पर स्याहां से ऐसे curve होगा, और ऐसे करके आगे जाते हैं, क्या होता जाएगा? expand होता जाएगा. तो इस ऐसे graph, मतब ग्राफ ऐसा होना जरूरी नहीं हो, यह equation का graph हमेशा कैसा बनेगा? पैराबोला, और भी किसी equation का graph ऐसा फैलता हो, बन सकता है, लेकिन पैराबोला तभी कहेंगे, जब इस तरह की equation लिखी होई हो, ठीक है? तो इसका graph, पैराबोला बनता है, अच्छा, तो जैसा भी अपने देखा यह, अब यह तो पैराबोला है, इसमें दो sides होती है, एक तो यह वाली side, एक यह, इस वाली side को हम बोलते है, concave, ठीक है? जो जैसे गुफा जैसी side है, cave वाली, को कहलाती है? concave, और दूसरी side कहलाती है, convex, यह तुमने lens वगरा में भी पढ़ा होगा, mirror वगरा में, mirror की जो curved side होती है, उसको, concave side बोलते हैं, और जो बाहर वाली side होती है, उसको, convex side बोलते हैं, ठीक है? अब इसमें, parabola, ऐसा उपर भी बन सकता है, और नीचे भी बन सकता है, वो किस पे depend करता है? A पे, तो अब इसमें लिखो, तो graph of, graph of quadratic expression is a parabola, graph of quadratic expression is a parabola, ठीक है, तो quadratic expression का graph कैसा होता है? parabola, अब उसमें, A से यह पता चलता है, कि graph उपर की तरफ concave side होगी या नीचे की तरफ, तो if a is greater than 0, if a, यह मतलब यह जो x square है, इसका coefficient, if a is greater than 0, then, parabola is concave upwards, concave upwards का मतलब, जो concave side है, वो कहां की तरफ होगी उसकी? उपर की तरफ, मतलब ऐसे type का, बनेगा parabola, ठीक है? and, if a is less than 0, if a is less than 0, then parabola is concave downwards, या convex upwards भी बोल सकते हो, इस तरह से, कि उसकी concave side कहां की तरफ होगी? नीचे की तरफ होगी, तो यह a से decide होता है, कि parabola concave upwards बनेगा, या concave downwards, अगर a 0 हो गया तो, फिर कैसा बनेगा? हाँ, फिर वो quadratic रहेगी नहीं, वो straight line हो जाएगी, क्योंकि a 0 हो गया, तो फिर कैसी equation हो जाएगी? linear, और graph कैसा बन जाएगा? straight line बन जाएगा, ठीक है? तो यह, अब अपने को पता चला कि, कैसा graph बनता है? parabola, और a greater than 0 है तो, concave upwards, a less than 0 है तो, concave downward. चलो, अब, यह जो roots वगरा हैं, इनका क्या मतलब है? अब roots जब हम निकालते हैं, तो हम क्या करते हैं? उस equation को 0 से equate करते हैं? roots निकालते हैं, तो क्या करते हैं? ax square प्लस bx प्लस c को किसे equate कर देते हैं? 0. मतलब y को हमने क्या कर दिया? 0. तो अगर y को 0 करके, हम x find कर रहे हैं, तो वो क्योंसे points होंगे? जहां पे graph x-axis को cut करता है? किसी भी equation में, जब हम y को 0 करते हैं, तो हमें कौन से points मिलते हैं? वो points जहां पे graph किसको cut करता है? x-axis को. तो जब हम दो values लिखते हैं x की, वो actually क्या बताता है? कि graph x-axis को किन दो points पे cut करेगा? अब वो depend करता है d पर भी. अब यह जो हमने सब लिखा है, इसका मतलब क्या है? जिसे माल लो, a greater than 0 है, suppose हम एक case माल लें. तो a greater than 0 है, तो graph कैसा बनेगा? concave upwards. अब वो concave upwards graph ऐसा बन सकता है. जब नहीं origin से pass करें, नहीं सही pass कर सकता है. negative, पूरा negative में हो सकता है. negative, positive में हो सकता है. इधर हो सकता है. ऐसा बन सकता है. अब ऐसा बन रहा है, तो वो कहां कट कर रहा है? दो points पर कट कर रहा है, x-axis को. तो दो points पर कट कर रहा है, मतलब इसका d greater than 0 होगा. क्योंकि d greater than 0 पर क्या आएंगे? दो distinct real roots आएंगे. तो graph इस तरह का, मतलब इस तरह का, इसका symmetry वाला जो point है. यह vertex x-axis से कहां लाई करेगा? नीचे. ठीक है? अब d equal to 0 का मतलब क्या है? equal roots आएंगे. equal roots मतलब एक ही value आएगी. तो एक ही value आएगी, तो वो ऐसा graph होता है, वो x-axis को बस touch करके चला जाएगा. तो vertex है, वो x-axis को क्या करेगा? सिर्फ touch करेगा. तब इसमें क्या हो जाएगा? graph तभी भी parabola है, लेकिन एक ही point पे x-axis को touch कर रहा है. यह कौन सा case होगा? d is equal to 0. और d less than 0 का मतलब है, कोई भी real root नहीं होगा, यानि x-axis को cutी नहीं करेगा. यानि वो ऐसा graph हो जाएगा. कि पूरा का पूरा graph ही कहा रहेगा? उपर. और उपर ही बढ़ेगा, तो यह कभी x-axis को touch नहीं करेगा. यह d less than 0. तो graphically, यह मतलब होता है, जो हम बोलते हैं, दो equal roots हैं, या दो distinct roots हैं, या non-real roots हैं. तो यह दो distinct real roots हैं, यह equal roots हैं, real, और यह real roots नहीं हैं. ठीक हैं? आरहा है समझें? Two equal real roots. देखो, actually दो इसलिए बोलते हैं कि, कोई भी quadratic equation होगी, उसके क्या होते हैं? दो roots होंगे. तो हम यह बोलते हैं कि, उसके यह दो roots हैं, बराबर हो गए. यह कहने का उसमें मतलब. क्योंकि यह mathematics सहसे हैं, कि अगर linear equation है, तो उसमें क्या होगा? एक point पे touch करेगी line x-axis को. quadratic equation है, तो कितने point पे touch करेगी? दो. अब अगर दो अलग-अलग हैं, तो हम ऐसे बोल देते हैं, distinct हैं. अगर एक ही point पे touch कर रहे हैं, तो हम क्या बोल देंगे? कि दो roots हैं, लेकिन वो दोनो roots कैसे हैं? बराबर हैं. इस तरही के से. ठीक है? ऐसे अगर x की power 3 होगी किसी equation में, तो उसमें कितने roots आएंगे? 3. अगर उसे 3 नो बराबर भी हो सकते हैं? दो बराबर हो सकते हैं, एक अलग हो सकता है. बागी mathematically ये convention लिया जाता है, कि किसी भी equation में x की जो highest power होगी, उसमें maximum अपने को उतने ही क्या मिलेंगे? roots मिलेंगे. अगर उससे कम मिल रहे हैं, तो कुछ roots आपस में क्या हो गए होंगे? बराबर हो गए होंगे, ऐसा हम बोलते हैं. ठीक है? और ऐसी अगर e less than zero होता, तो क्या हो जाते हैं? एक downward आ जाते हैं, तो ये ऐसा कुछ आता, ये भी एक point पर touch करता, और ये नीशे की तरफ आ जाता. ठीक है? तो बस ये बता रहा है कि d से अपने को क्या बता चलता है? कहीं पर cut कर रहा है या नहीं. अब और ये जो दो points हैं, जहां पर वो cut करता है, ये दो points क्या होंगे? वही जो roots होते हैं. मतलब x1 क्या हो जाएगा? minus b plus under root d by 2a, और x2 क्या हो जाएगा? minus b minus root d by, मतलब इस तरह से, x2 उन values को represent करेंगी. ठीक है? या इसको हम x1 छोटी value है, तो इसको minus लगा दें, यहां पर plus लगा दें. और इस case में d 0 हो जाएगा, तो ये क्या जाएगा सीधे? minus b by 2a. ठीक है? और इस case में cut ही नहीं कर रहा है, तो x की कोई value अपने को, मिलेगी नहीं. आरह समझतो, जो roots हम निकालते हैं, वो roots क्या बता रहे हैं? कि y 0 किंदो point पे होगा. तो किंदो point पे होगा, जहां पे curve x-axis को क्या दरेगा? cross करेगा. अच्छा, अब एक ये जो vertex होता इसका, इसका भी हम coordinate याद रख सकते हैं. तो coordinate of vertex, तो vertex सा coordinate होता है, minus b by 2a, minus d by 4a. तो vertex मतलब ये वाला जो point है, टिप वाला जो point है. तो उसका coordinate होता है, minus b by 2a, minus d by 4a. ठीक है? अब इन सब का हम use कैसे कर सकते हैं? जैसे हमें कोई graph draw करना है, कभी quadratic equation का, तो उसमें हम use कर सकते हैं. कैसे? जैसे एक example करके देखते हैं. मल हमको दिया है, y is equal to 2x square minus 4x plus 3. ठीक है? अब इसको draw करना है हमको. तो सबसे बहले तो, हम यह देख लें कि a जो है, वो कितना है यहाँ पर? 2 is greater than 0. तो कैसा graph बनेगा? concave upwards. तो this implies concave upwards. उसके बाद discriminant देख सकते हैं. discriminant क्या होगा? b square minus 4a. तो b square होगा minus 4 का square. minus 4 into 2 into 3. तो minus 4 का square आगा 16 minus 24. तो minus 8. so discriminant less than 0 आ रहा है. यानि कि no real roots. no real roots मतब touch ही नहीं करेगा. ठीक है? अब क्या 7 graph बना लेंगे? अब touch नहीं करेगा तो भी ये तो नहीं पता कि वो यहाँ बनेगा, यहाँ बनेगा. तो उसके लिए हम एक और चीज क्या find करें? vertex find कर लें कि उसका vertex कहाँ पर होगा, जो अपने को help करेगा. तो जो vertex है, उसके coordinate क्या होंगे? minus b by 2a. तो vertex का जो x coordinate है, minus b by 2a. तो minus b कितना हो गया? और sign के साथ रखना है यहाँ पर. तो minus तो अलग है. और b कितना है? minus 4. और a कितना है? 2. तो 2a भी आ गया, 4. यह कितना आ गया? 1. और y क्या जाएगा? minus d by 4a. तो minus d is minus 8, 4a is 8. यह कितना आ गया? 1. ठीक हैं? आ रहे हैं समझें? तो दिक्कत किसी को. तो यह equation थी, इसमें a, a क्या होता है? x square का coefficient. वो क्या है? greater than 0, तो concave upwards बनेगा. discriminant होता है, b square minus 4a, यह वो negative आ रहा है, that means no real roots. यह कट नहीं करेगा axis को. अब जो vertex है, हमने वो देख लिया, vertex का x coordinate रहे है, minus b by 2. अब b क्या है यहाँ पे? minus 4. और a कितना है? 2. तो minus 4 upon 2, equivale 4 आ गया, तो यह 1 आ गया. तो अब इसको हम, अगर plot करते हैं, तो यह x axis है, यह y axis, तो upward बनना है, और 1,1 तो x भी 1, y भी 1, तो यहाँ एक point आ जाएगा, मतलब इसका x coordinate भी 1 है, और y coordinate भी 1 है, यह है vertex. अब vertex के about parabola क्या होता है? symmetric. और upward आ रहा है, तो मतलब, इस तरह से, यह बन जाएगा. ठीक है? अच्छा, यह भी बता सकते हैं, बन की, x axis को कट नहीं कर रहा है, लेकिन y axis को कट करेगा. अग y axis को कहां कट करेगा, वो बताना है, तो क्या करेंगे? x को 0 रग दें. तो अगर उसमें x को 0 रग दें, at x is equal to 0, y कितना आजाएगा? 3. तो हम यह बता सकते हैं, y axis पे वो किस point पे कट कर रहा होगा? 3 वाले point पे कट कर रहा होगा. दोग अब इसमें, अपने को एक rough estimate बताना है, बस यह है कि parabola अब जिसे, कैसे जा रहा होगा, अब आपने यह point देख लिया, तो इधर से इतना उसमें वो आएगा, अब आगे जाके बस वो फैलता जाएगा, तो अब आपने यह exact नहीं बता सकते हैं, क्या width होगी वो तो यह ही कि हम value substitute कर करके देख सकते हैं, जिसे हमें और ज़्यादा detail में जाना है, तो फिर हम जैसे x की value 4 रखके देख सकते हैं, कि 4 पर क्या आएगी y की value, 7 पर क्या आएगी, अलग-अलग values पर देख सकते हैं, बस यह है लेकिन वो ऐसे security गानी आगे जाके, जो graph है आगे जाके क्या होगा, बस ऐसे expand करका जाएगा बाहर की तरफ, ठीक है, बस इतना अपने को ध्यान रखना है, यह आना चाहिए समझ, अच्छा, ऐसे ही एक खुद से draw करके देख सकते हैं, पराबुला, y is equal to 4x square minus 2x plus 2, य प्लस 1, इसको draw करो, अब जो a है, that is 4, is greater than 0, तो इसका मतलब, concave upwards, discriminant b square minus 4ac, तो minus 2 square minus 4 into 4 into 1, यह देगा 4 minus 16, that is minus 12, less than 0, तो no real roots, यानि यह भी touch नहीं करेगा, मतलब, cross नहीं करेगा, x axis को होना, touch करेगा, फिर vertex देख लें, तो x coordinate minus b by 2 है, तो minus of minus 2 by 8, तो इसका रहेगा, 1 by 4, y is equal to minus d by 4 है, तो minus of minus 12 by 16, यह रहेगा, 3 by 4, तो, तो x 1 by 4 है, और y 3 by 4 है, तो, मतलब, यह 0.25, यह 0.75, और उपर की तरफ expand कर रहा है, यह भी देख सकते हो, y कहां पर touch करेगा, तो at, x is equal to 0y कितना आ गया, 1, यानि 1 पर cut भी करेगा यहां पर, यह parabola बनेगा वो कुछ, इस तरह से बन जाएगा, ठीक है, यह उसका vertex हो गया, और vertex के about symmetric होता है graph, मतलब जैसा यहां पर जाएगा, वैसा ही, वहां पर जाएगा, आरहा है समझे, चलो, एक और करो ऐसे, y is equal to x square minus 5x plus 6, इसको plot करो, दो, इसमें, a जो है, it is 1 which is greater than 0, so, concave upwards, discriminant b square minus 4ac, so, minus 5 ka square, minus 4 into 1 into 6, जा लेगा 25 minus 24, that is 1, यह greater than 0 है, so, 2 distinct, real roots आएंगे, अब अगर roots आ रहे हैं, चाहे distinct आ रहे हैं, चाहे equal, तो roots भी निकालो, तो अब जो roots आएंगे, तो x1 क्या हो जाएगा, minus b minus root d by 2a, so, minus b is 5, minus root d is 1 upon 2, यह कितना जाएगा, 2, और x2 हो जाएगा, minus b plus root d by 2a, तो 5 plus 1 by 2, तो इन दो, अब यह roots का मतलब है, इन दो point पे वो x-axis को cut करेगा, और vertex भी निकाल सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, तो vertex में x आजाएगा, minus b by 2a, तो minus of, b is minus 5 upon 2, तो कितना जाएगा, 2.5, और y आजाएगा, minus d by 4a, तो minus 1 upon 4, तो minus 0.25, ठीक हैं? तो अब इसको, जब plot करोगे, तो basically यह 2 और 3 पे cut करेगा, तो यह x is equal to 2, और x is equal to 3, इन दो points पे cut करेगा, और cut करेगा, और symmetry होती है, तो obvious ही बात है, यह vertex तो इनके बीच में ही आएगा, तो vertex कहां आ रहा है, 2.5 इनके बीच में, और यह वाला coordinate नेगेटिव आ रहा है, यानि नीचे की तरफ आएगा इधर, तो यह, इस तरह से parabola आ जाएगा, यह point का coordinate होगया, 2.5, minus 0.25, और यह चाहो तो निकाल लो, y axis पे कहां cut करेगा, तो x को 0 रखोगे, तो y axis पे कहां cut करेगा, 6 पे, तो ऐसे यह parabola बन जाएगा, ठीक है, आया समझ गये, तो ऐसे हम parabolic graphs बना सकते हैं, अब इस तरह की situation भी कभी कभी आ सकती, बागी commonly कुछ simple parabolas, ज़्यादा तर अपने को यूज होते हैं, तो उनके हम graph देख लेते हैं अलग से, और याद रख सकते हैं, तो लिखो, graphs of some common parabolas, कुछ common parabolas जो हम देखते हैं, तो simple इस तरह से होते हैं, सिर्फ y is equal to x square हो गया, या some constant into x square हो गया, ठीक है, तो y is equal to यापने ऐसा बोल सकते हैं, kx square, k एक constant है, तो अब इसमें क्या है, सिर्फ simple size of function है, तो इसमें जब x 0 होगा, y भी क्या होगा, 0, तो यह क्या करता है, इसका origin vertex पर ही होता है, और vertex से ऐसे, जब ओर origin जो है, ऐसे, तो यह इस तरह का graph बनता है, y axis के about symmetric graph, ठीक है तो इस तरह का, ठीक है तो x 0 है, y भी 0 है, इसमें a positive, मतलब k positive है, तो क्या बन जाएगा, upward parallel, ठीक है न, k को हम क्या मान रहे हैं, ठीक है, b 0 है इसमें, तो x coordinate vertex का क्या हो गया, 0, ठीक है, और d क्या आएगा, d भी 0 आएगा, भी b 0 है, c 0 है, अब discriminant क्या होता है, b square minus 4ac, तो b वाली term 0, यहां से होगी, c वाली 0, जिसलिए यही vertex होता है, ठीक है, ही अगर, y is equal to minus kx square होगा, तो फिर ऐसा ही बन जाएगा बस, कहां की तरफ हो जाएगा वो, downwards, अच्छाब यह तो, ज़्यादा तर हम equation ऐसे लिखते हैं, y is equal to ax square plus bx plus c, तो इसमें क्या होता है, y is equal, जब kx square लिखना है, तो x तो positive भी हो सकता है, negative भी हो सकता है, लेकिन x का square कैसा हैगा, positive, तो इसलिए y हमेशा कैसा है, positive, x positive भी है, और negative भी, यहां minus sign लगा दिया, तो यह term तो हमेशा positive आएगी, लेकिन y हमेशा कैसा हो जाएगा, negative, तो x positive भी हो सकता है, negative भी, y हमेशा कैसा होगा, negative, लेकिन कई बार क्या होता है, graph इस तरह से देते हैं, जैसे x is equal to k y square, जब एक्स जो है, वो y का एक quadratic type का expression दे रखा है, तो इसमें क्या होता है, जो graph है, इस तरफ y की तरफ होता है, वो concave अब किस की तरफ हो जाता है, x की तरफ, जब इस तरह का दर equation दे दी अपने को, तो फिर जो graph है, वो इस तरफ concavity आएगा, इसा बन जाएगा, क्योंकि अब इसमें, y positive भी हो सकता है, negative भी हो सकता है, लेकिन x हमेशा कैसा आएगा, positive, तो वो इस तरह से आजाता है, ठीक है, ज़्यादा तरफ तो ऐसी graph आते हैं, y is equal to kx, उसके लेकिन अगर x और y को interchange कर दिया, तो graph की shape भी वैसे axis के हिसाब से change हो जाएगी, जैसे हैं यहाँ पर y के along ऐसे जा रहा था, वहाँ किस की तरफ जाने लगेगा, x की तरफ, और ऐसे ही, अगर x is equal to minus ky square ऐसा graph दे दिया, तो वो फिर ऐसी x axis की तरफ, इस तरह से आजाएगी, ठीक है, तो यह भी धियान लखना होता है अपने को, तो कई बार तो इस तरह के graph हो सकते हैं, आ रहा है समझे है, तो यह graph में अपने को इतना अच्छे से पता होना चाहिए, कि कैसे हम state line, parabolic functions इनका graph बना सकते हैं, इतना ही करते हैं अच्छे,